विद्यालय अजमेर आज एक ऐतिहासिक धरोहर अजमेर की बन चुका है, क्योंकि आज का ये जो फ्लावर एग्जीबिशन है ये अपने आप में एक ऐतिहासिक इसलिए है कि हम लोगों ने इस पूरे फ्लावर शो में सौ से ज़्यादा
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
Flowers की वैरायटी यहाँ पे डिस्प्ले करी है और उस सौ से ज़्यादा वैरायटी में राजस्थान के नहीं भारत के हर कोने से कोशिश करी है हर तरह के फ्लावर यहाँ पे अवेलेबल हों, ताकि यहाँ के विद्यार्थी, अजमेर की जनता जिनका रुझान फ्लावर की तरफ है, वो यहाँ पे आके इस एग्जीबिशन को देखे और सीखने के साथ साथ उनमें भी एक लगाव और लगन बने कि वो भी अपने घर पे इस तरह की पुष्प लगाकर और एक सीख के साथ साथ मनोरंजक का भी एक अच्छा एक साधन बनता है। वेजिटेटिव प्लांट्स को भी हम लोगों ने यहाँ पे बहुत अच्छे से डिस्प्ले किया है। बोनसाई कॉर्नर हम लोगों ने यहाँ बनाया है जिसमें तीस तीस साल पुरानी बोनसाई हम लोगों ने रखी है। कैक्टस की चालीस से ज़्यादा वैरायटी हमारे पास ये हैं और उसमें भी बीस बीस साल पुराने कैक्टस हमारे पास हैं। फर्न्स भी बहुत तरह की हमने यहाँ पे रखी है और हम जिस ग्राउंड में यहाँ खड़े हैं ये पूरा पामेटम एक जोन है जिसमें सारे पाम ही पाम और तरह तरह के पूरे साउथ अफ्रीकन से लेके अमेरिकन से लेके फ्लोरिडा से लेके तरह तरह के यहाँ पे पाम हम लोगों ने इस बॉटनिकल गार्डन में लगाए हैं, ताकि एक ही गार्डन में सब तरह के पाम यहाँ की जनता को या बाहर से कोई भी आता है उसके लिए यहाँ देखने को मिले।
कितने दिन तक के ये?
ये पाँच दिन चलेगी ये फ्लावर एग्जीबिशन, लेकिन परमानेंट फ्लावर्स और बास्केट फ्लावर्स और तरह तरह के जो प्लांट्स हैं वहाँ परमानेंट आइटम है। कभी भी कोई अजमेर की जनता यहाँ आके इस गार्डन में देख सकती है।
आज किसने उद्घाटन किया है?
आज इस फ्लावर शो का एग्जीबिशन हमारे उच्च शिक्षा विभाग कॉलेज शिक्षा के उपायुक्त डॉक्टर प्रदीप कुमार बोरड़ साहब ने आज इसका उद्घाटन किया।
आपका नाम?
Doctor Manoj Yadav, associate professor, botany department.
ये मैं समझता हूँ कि ये जो अजमेर में गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर है, ये एक यूनिक एक्टिविटी है जो कि शायद कहीं भी किसी राजस्थान के या हो सकता है कि बहुत कम कॉलेजेस में इस तरह का होता होगा। ये फ्लावर एग्जीबिशन है और मुझे जैसा बताया गया कि ये काफ़ी लंबे समय के बाद वापस उन्होंने बहुत ही व्यवस्थित तरीके से की है और जिसे पूरा शहर एक तरह से देखने आता है और ये पाँच दिन की एक्टिविटी चलेगी। तो मेरा ये मानना है कि ये जो एक्टिविटी है ये न केवल एक इनोवेशन है बल्कि बच्चों के लिए लर्निंग भी है और कॉलेज में एक अलग तरह का माहौल भी बनता है। तो मेरा ये मानना है कि इस एक्टिविटी से कई तरह के फ़ायदे होंगे। मान लो शहर के लोग कॉलेज में आते हैं तो कॉलेज से उनका एक तरह से जुड़ाव भी होता है और ये एक्टिविटी एक तरह से मेरा ये मानना है कि कई उद्देश्यों को एक साथ पूरा करती है। निश्चित रूप से मैं इसके लिए जो प्रिंसिपल हैं अग्रवाल साहब और उनकी पूरी टीम को बधाई देना चाहूँगा कि उन्होंने इतनी अच्छी एक्टिविटी की और मेरे लिए भी एक तरह से लर्निंग एक्टिविटी है कि कॉलेजेस में इस तरह का हो सकता है, ऐसा मैं, मेरा मतलब ऐसा सोचना, मैं मानता हूँ कि ऐसा दूसरे कॉलेजेस को भी इस तरह के इनोवेशंस करने के लिए आगे आना चाहिए। तो that way ये अपने आप में एक यूनिक एक्टिविटी है ये।